So hey guys, welcome back you all to the channel Trader Tank community में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं मार्केट में कल का क्या क्या प्लानिंग हम करके चलेंगे, कल कौन कौन से लेवल को हम ट्रेड करेंगे, तो उन सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। एंड साथ ही साथ में हम लेवल्स के ऊपर भी फोकस करेंगे कि कल कौन कौन सा लेवल ज़्यादा वर्क करने वाला है। जैसे अगर आप आज देखने की कोशिश करोगे तो सबसे बढ़िया मार्केट हमारा रेजिस्टेंस यहाँ से लेता है, नीचे की ओर आता है, ये सपोर्ट लेता है, ऊपर की ओर जाता है, फिर नीचे आता है, यहीं सपोर्ट लेता है। एंड यहाँ पे हमारा एक पिरामिड स्ट्रैटेजी एक्टिवेट होता है, बहुत ही छोटे स्टॉप लॉस के साथ market one is to five target देता है, बट प्रीमियम उतना ज़्यादा बढ़ता नहीं है, तो हमें उतना कुछ अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को नहीं मिलता जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि India Vix बहुत ज़्यादा कस के फॉल किया, एटीन परसेंट के आसपास, almost eighteen percent India VIX down हुआ है। इसके वजह से प्रीमियम में मतलब बढ़ोतरी में देखने को नहीं मिल रहा है। सो फर्स्ट ट्रेड में पिरामिड के अकॉर्डिंग यहाँ मिला वन इस टू फाइव हमने यहाँ पे कैप्चर किया, बट प्रीमियम उतना नहीं बढ़ा। ये सबके साथ प्रॉब्लम हुई होगी, ऐसा नहीं कि मेरे सेटअप के साथ प्रॉब्लम हुआ है, है ना, बट मेरे सेटअप बहुत बढ़िया काम किया इंडेक्स पे। एंड सेकंड ट्रेड हमें यहाँ पे मिलता है, रेजिस्टेंस के पास मार्केट आता है एंड अगेन हमें यहाँ पे पिरामिड सेटअप एक्टिवेट होते हुए दिखता है एंड यहाँ तक हम टारगेट प्लान करते हैं वन इस टू फाइव हमें ईजिली मार्केट देता है एंड उसके बाद फिर से ये सपोर्ट लेकर के मार्केट ऊपर जाता है एंड फिर से यहीं पर आके मार्केट क्लोजिंग देता है। सो अगर आप देखोगे तो ये जो लेवल है, ये जो लेवल था बाईस हज़ार चार सौ उनतीस का, उसके बाद जो लेवल था बाईस हज़ार तीन सौ सतहत्तर का, ये दोनों लेवल के बीच में मार्केट कहीं ना कहीं फंस के रह गया। तो ये लेवल्स मैं इतने एक्यूरेट कैसे निकाल करके देता हूँ, ये सारे लेवल्स मैं फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पर दे देता हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलीग्राम का, ज्वाइन कर लो। वहाँ पे ये लेवल मैं सुबह सुबह ही प्रोवाइड कर देता हूँ, या तो वीडियोस के फॉर्मेट में या तो फिर फोटोज़ के फॉर्मेट में कैप्चर करके मैं आपको स्क्रीनशॉट दे देता हूँ। सो अगर आपको ये फ्री लेवल्स चाहिए तो मेक श्योर कि टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर ले। एंड अगर ये पिरामिड सेटअप स्ट्रैटेजी के मैं अभी जो टेस्टिंग कर रहा हूँ वो आगे इन फ्यूचर आपको उसके बारे में अपडेट चाहिए होगा तो उसका भी अपडेट मैं टेलीग्राम पर ही दूंगा, तो जा करके वो जरूर ज्वाइन कर ले, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर ले, ठीक है। चलिए, तो ये हुआ कुल मिलाकर के। अब लेवल्स क्यों इंपॉर्टेंट है मैंने बता दिया, क्योंकि देख लो resistance support resistance support resistance support, फिर ऊपर, फिर यहीं पे क्लोजिंग, मतलब बहुत ही perfectly one time, two time, three time, four time, fifth time, six time, मतलब दो लेवल जो मैंने खींचे उसी लेवल के बीच में मार्केट कंप्लीटली रहा और उसी लेवल के बीच में दो ट्रेड भी बना पिरामिड के अकॉर्डिंग। तो ये कुल मिला के आज का दिन था। हालांकि अब तो <laughs> नेक्स्ट डे हो गया, चौबीस तारीख हो गया, ठीक है। तो अभी मैं जो वीडियो शूट कर रहा हूँ बारह बज के सैंतीस मिनट पर शूट कर रहा हूँ, है ना। तो कल के लिए मैं लेवल्स देता हूँ, कल कौन कौन सा लेवल काम करने वाला मार्केट में, तो उसके अकॉर्डिंग आप काम कर लेना, ठीक है। तो चलिए मैं ड्रॉ करता हूँ कौन कौन सा लेवल है। निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में ड्रॉ करेंगे। अगर आप देखोगे ध्यान से तो मैंने बैंक निफ्टी के लिए भी लेवल्स दिए थे एंड वो सारे लेवल बहुत परफेक्टली काम किया हुआ है। ये देखो, अभी मैं इसको देखा भी नहीं हूँ, ठीक है। आप देख लो, मैं बैंक निफ्टी में फिलहाल भी ट्रेड नहीं कर रहा हूँ because जो पिरामिड सेटअप है मैं उसको निफ्टी में टेस्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो बहुत बड़े resistance, support, support, again support, again support, again support, मतलब ये जो हमने सैंतालीस हज़ार नौ सौ बासठ का जो हमने सपोर्ट लेवल दिया था, मार्केट ने कितने परफेक्टली तरीके से इसको रिस्पेक्ट किया है। सो तो this is the power of levels. तो मैं निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों का लेवल्स आप सबके सामने भी ड्रॉ करके दे देता हूँ एंड आप उसको यूज़ कर लेना, बहुत बढ़िया पैसा बना सकते हो, ठीक है। चलिए आप अपने चार्ट पे लेवल्स को लगा लेना, ओके। तो एक बार मैं डिलीट करता हूँ सारे लेवल्स को।
एंड फर्स्ट ऑफ ऑल कोशिश करते हैं बेस्ट से बेस्ट लेवल ड्रॉ करने की। So your first resistance level is this and your second level is this and your third level is this and your fourth level is, just wait, fourth level is like, uh, uh, one second, I can draw it here, but, uh, but, uh, yeah, this. So कल के लिए ये चार लेवल हैं फ़िलहाल, ठीक है। अगर मार्केट नीचे आता है तो हम नीचे की ओर लेवल देखने की कोशिश करेंगे, तो मार्केट में नीचे की ओर जो लेवल हमें दिख रहा है according to our analysis, our experience, वो ये लेवल है, ठीक है। तो और अगर इसके नीचे भी आ जाता है तो आप एक और लेवल खींच लो, दिक्कत किस चीज़ की है, हालांकि यहाँ तक आना नहीं चाहिए, जस्ट वेट, इसको डिलीट करो, हटाओ, अगर ज़रूरत पड़ा तो देख लेना। सो ये लेवल्स हैं। अब क्या करो आप यहाँ पे ना सारे लेवल्स पे हॉरिजॉन्टल एक रेक्टेंगुलर बॉक्स ड्रॉ कर लो, because support resistance is not a single line, it's a zone. तो आपको जोन मार्कआउट करना है। इसको मैं रेड कलर में कर देता हूँ, आप सबके सामने ड्रॉ कर रहा हूँ ताकि आप सब भी चीज़ों को सीखो और इस तरीके से आप भी ड्रॉ करने के लिए कोशिश करो, है ना। ये देखो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जोन डिफाइन कर रहा हूँ, है ना। मैं कोई एक सिंगल लाइन पे डिपेंडेंट नहीं हूँ कि हाँ मैंने ये सिंगल लाइन खींचा है, ये सिंगल लाइन को ही मार्केट रिस्पेक्ट करेगा। हालांकि मार्केट रिस्पेक्ट करता है, बट हम सेफ रहने के लिए जोन के ऊपर फोकस करते हैं ताकि मार्केट के पास ना थोड़ा स्पेस हमें मिल जाए। ओके, जस्ट वेट। और एक बात लेवल का हमेशा ध्यान रखना, कोई भी लेवल हो, कोई भी लेवल हो, मैं बताता हूँ, जस्ट वेट, पहले इसका कलर चेंज कर देते हैं, support and this is also a support. चलो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, कोई भी लेवल हो, है ना, कैसा भी लेवल हो, मान लो अगर मार्केट इस जगह पे भी क्लोजिंग है, है ना, अगर मार्केट इस जगह पे ओपन रहता तो अभी मार्केट के लिए रेजिस्टेंस कौन सा था, इसके ऊपर जो भी लेवल है वो एज ए रेजिस्टेंस काम करेगा एंड इसके नीचे जो भी लेवल है वो एज ए सपोर्ट काम करेगा। ये सब क्या है, सपोर्ट है, ये सब क्या है, रेजिस्टेंस है। जब तक ये लेवल का ब्रेकआउट नहीं हो जाता तब तक ये सपोर्ट नहीं बनेगा, जब तक ये लेवल का ब्रेकडाउन नहीं हो जाता तब तक ये लेवल रेजिस्टेंस नहीं बनेगा। हाँ, लेकिन एक बार जैसे ही मार्केट ने इस लेवल का ब्रेकआउट कर दिया तो दोबारा जब मार्केट आएगा तो ये सेम लेवल अब ग्रीन कलर में आपका हो जाना चाहिए। अब ये सेम लेवल एज ए सपोर्ट काम करेगा। वाइस वर्सा जैसे ही मार्केट ने इस लेवल को होल्ड डाउन करके ब्रेक डाउन कर दिया तो अब ये लेवल के पास जब दोबारा मार्केट आएगा तो यहाँ से आपको एक रिजेक्शन देखने को मिलेगा। अब ये सेम लेवल जो पहले सपोर्ट की तरह काम कर रहा था अब रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। सो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है मार्केट का। Every support after breakout After breakdown it's become resistance and every resistance after breakout it become support. तो इस बात का ध्यान रखना है एंड इस तरीके से आप प्लान करो। सो यार फर्स्ट लेवल इज अड़तालीस हज़ार तीन सौ दो, सेकंड लेवल अड़तालीस हज़ार एक सौ सड़सठ, थर्ड लेवल अड़तालीस हज़ार उनचालीस, फोर्थ लेवल सैंतालीस हज़ार आठ सौ निन्यानवे एंड फिफ्थ लेवल सैंतालीस हज़ार सात सौ चौरासी। तो ये बैंक निफ्टी के लेवल्स हो गए। अब हम निफ्टी के लिए प्लान करते हैं। अच्छा, क्या क्या करना है ट्रेड, जहाँ भी मार्केट ओपन, जैसे मान लो फ्लैट ओपन होता है ऊपर जाएगा, यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो। अगर फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट नीचे आता है, यहाँ से कहीं ना कोई एक छोटी सी बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। और अगर मार्केट यहाँ पे होल्ड कर लेता है और ब्रेकडाउन करता है तो हम यहाँ तक का नेक्स्ट टारगेट प्लान करेंगे, और अगर ऊपर होल्ड करके ब्रेकआउट करता है तो नेक्स्ट टारगेट हम यहाँ तक का प्लान करेंगे। दिस इज सिंपल. इस तरीके से प्राइस एक्शन को फॉलो करके ट्रेड करो। और फिलहाल अभी मैं पिरामिड सेटअप लगा रहा हूँ तो वो बहुत बढ़िया परफेक्ट एक्यूरेसी दे रहा है एंड आगे मैं आप सबके सामने रिवील भी करूँगा बहुत जल्द, बट वेट करो, है ना। एंड नाउ निफ्टी फिफ्टी में ड्रॉ कर लेते हैं। निफ्टी फिफ्टी में देखो बहुत बढ़िया ट्रेड मिला था, बट पिरामिड India Vix की वजह से प्रीमियम मूव नहीं किया, बट कोई नहीं, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। ओके चलो, so first level is this, second level is this, third level is this, fourth level is this. Okay and now fifth level अगर हम ड्रॉ करने की कोशिश करें तो ये दिस वन इज परफेक्ट, थोड़ा ऊपर कर लो, या दिस इज फिफ्थ लेवल, है ना। सो ये लेवल को आप ड्रॉ कर लो और इस तरीके से आप प्लान करके अपना प्रॉफिट बना सकते हो। ओके, तो आप जा कर के चेकआउट कर सकते हो और ये लेवल में जोन ड्रॉ कर लो और उसके हिसाब से आप प्रॉफिट बना सकते हो। दैट्स ऑल, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे।